मोटरोला का लेटिस्ट स्मार्टफॉन मोटो एज 50 नियो 5G इंडिया में लॉंच हो चुका है और आज हम इसका कंपेर्जन करने वाले हैं मोटो एज 50 फ्यूजन के साथ में देखेंगे दोनों में से कौन सा बैस्ट है क्योंकि दोनों लगबाग एकी सेग्मेंट में आते है और अभी आया है एज 50 नियो तो दोनों में से लें कौन सा कौन सा आपके लिए बैस्ट रहेगा तो हेलो दोस्तो मेरा नाम है रोवीत और स्वाग एताब सभी का एक और लेटेस टेक वीडियो में वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगे लिए डिस्कलैमर है मैं दोनों स्मार्टफोन का स्पैक्स बाइस प्रचेस करने वाला हूं और देखेंगे किसके अंदर बैटर स्पैक्स हैं वीडियो के एंड में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कौन सा स्मार्टफोन आप परचेस करने की बार ही आएगी तो वो डिसीजन आप लोगों को होगा क्योंकि यह कोई स्पोंसर वीडियो बिल्गुल भी नहीं नहीं स्टार्टिंग करते हैं दोनों स्मार्टफोन के बॉक्स में आपको एक हैड्चक मिलेगा एक अडेप्टर मिलेगा यूए सबी टाइ resolution वाली एक पूले डिस्प्ले देखने के लिए मिलती है इसके अंदर 120 हर्स का रिफ्रेश रेट दिया गया है अठाइसों नीट्स की बैटने से और साथ में गोरियर गलास 3 का प्रोटेक्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है वहीं पर बात करें अगर अपने एज 50 फ्यूजन की तो उसके अंदर आपको 6.67 इंचिस की एक फूल एचडी प्लस एक एंडलेस एज वाली एक पी ओले डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाती है चीजे दोनों के अंदर काफी जादा अलग-अलग है देखिए सबसे पहल तो यहां पर फिल्टर आप इस चीज़ से भी कर सकते हैं अगर आपको कर डिस्प्ले पसंद है तो वह मिलेगी फ्यूजन के अंदर और आपको अगर फ्लैट डिस्प्ले पसंद है तो आप जा सकत अगर आपको बैटर मिलते हैं देखने में मिलेगी वह मिलेगी 50 नियों की ठीक है लेकिन अगर बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में 50 Neo के अंदर आपको मिलता है MediaTek Dimensity 7300 Processor ये एक 4 nanometer based processor है जबकि 50 Fusion के अंदर आपको देखने के लिए मिलता है Snapdragon 7S Gen 2 ये भी 4 nanometer based processor है बात करेंगा दोनों के अंतिति स्कोर की तो 50 Neo में जो processor है उसका अंतिति स्कोर निकल के आता है कि जो points है उनके अंतिति स्कोर का फरक है यहां पे स्कोर का तो इतना major difference नहीं पठा इस्टिल difference है better performance आपको निकाल के देगा कुंसा 50 Neo यानि कि आपका MediaTek Dimensity 7300 तो मैं यहां आपको recommend कर सकता हूं इस मामले में 50 Neo और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोंस के software's के बारे में दोनों स्मार्टफोंस में आपको Android 14 देखने के लिए मिलता है लेकिन फरक इतना है कि 50 Neo के अंदर 5 साल के Android अपडेट्स मिलते हैं और 5 साल के security अपडेट्स मिलते हैं जबकि 50 Fusion के अंदर आपको 3 साल के Android अपडेट्स मिलते हैं और 4 साल के security अपडेट्स मिलते हैं तो यहाँ पे जो clear भी ना निकल जाता है वो निकल जाता है Moto Edge 50 Neo और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोंस के powerhouse या निकीन की बैटरी के बारे में 50 Neo के अंदर आपको 4310 mAh की बड़ी बैटरी मिलते हैं अब साथ में 68 Watt की fast charging और 15 Watt की wireless charging जबकि Moto 50 Fusion के अंदर आपको देखने के लिए मिलती है 54 mAh की बैटरी 68 Watt की fast charging अब यहाँ पे बैटरी में थोड़ा सा differences आपको देखने के लिए मिलेगा Moto ने 50 Neo के अंदर थोड़ी सी cost cutting की है अब पता नहीं क्यों की है यहाँ पे 4310 mAh की बैटरी यार कम से कम 5000 mAh तो करते हैं आज कल average बैटरी 5000 mAh की होती है और मतलब 50 Fusion के अंदर सब चीज अच्छी है बैटरी बेच्छी है, fast charging बेच्छी है लेकिन 50 Neo के अंदर बैटरी थोड़ी कम है तो मैं यहाँ पे आपको रेकमेंड करूँगा 50 Fusion बैटरी के मामले में और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टफोंस के कैमरा सेट अप के बारे में सबसे बहले बात करेंगे 50 Neo के बारे में इसमें रिर साइड में प्राइमरी कैमरा 50 Megapixel का मिलता है विद OIS यह आता है 1.8 का अपर्चर मिलता है और सोनी लाइट या 700C सेंसर के साथ में आता है बात करें सेकेंडरी कैमरा की वो आपको मिलता है 10 Megapixel टेली फोटो लेंज में विद OIS मिलता है इसके अंदर 1.8 का अपर्चर है सोनी लाइट या 700C सेंसर दिया गया है सेकेंडरी कैमरा 13 Megapixel के एक अल्टरा वाइड एंगल है सेल्फी के लिए 32 Megapixel कैमरा दिया गया 2.44 अपर्चर के साथ में दोनों ही स्मार्टफोन अपने रियर्च और फ्रेंट से 4K 30F फिर्स तक वीडियो को शूट कर सकते हैं आप लोगोंने कैमरा के स्पेक्स देख लिए होंगे आपके रूंगा बिल्कुल सेम है तो जी हाँ बिल्कुल ही सेम है कैमरा का लैंस भी सेम है सिर्फ एक डिफरेंस है मोटो ने 50 नियो के अंदर इस बाद टैली फोटो लैंस अलग से एड़ कर दिया है बाकि जो 50 फ्यूजन है उसके अंदर सिर्फ आपको टैली फोटो लैंस नहीं मिलता तो यहाँ पर आपको आपकी नीड वाली बात उती है तो यहाँ पर कोई भी ले सकते हैं बट मैं आपको रिकमेंड आपको कर सकता हूँ 50 नियो क्यों कि इसके अंदर एक कैमरा यानि की टैली फोटो लैंस आपको एक्स्ट्रा मिल रहा है और अब बात करते हैं दोनों स्मार्टपोन के कुछ अधरी स्पैसिफिकेशन के बारे म मोटो के 50 नियों के अंदर आपको 171 ग्राम वेट मिलता है IP68 की रेटिंग मिलती है 3.5 mm का जैक नहीं मिलता इस्ट्यू स्पीकर मिल जाएंगे और NFC का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है बात करें 50 फ्यूजन की तो इसके अंदर 175 ग्राम वेट मिलता है IP68 की है आपका 50 fusion और 50 ने थोड़ा सा हलका है जादा नहीं 4 ग्राम का फराग है वैसे पस इतना ही है मैंने आपको दोनों स्मार्टफोन का specs by specs comparison बता दिया है अभी बात करेंगे इनके variants के बारे में इनके price के बारे में last में और बताऊंगा कौन सा purchase कर सकते हैं चलिए स्टार्टिंग करते हैं मोटो के 50 नियों के साथ में इसमें एक वेरेंट मिलता है 8256 का जिसका price है 23,999 रुपे बात करें अपने 50 fusion की तो इसमें पहला बात आती हैं भाई लें कोन सा तो दिखिए आपको जो 50 fusion माफ कीजिए का 50 नियों मिलता है उसके अंदर डिस्प्ले का रिजूशन बैटर है ब्रैटने थोड़ी ज्यादा मिल जाती है ठीक है और लेकिन फ्लैट डिस्प्ले है अगर कर लेने तो फिर आपको जाना पड़े लेकर fusion की तरफ प्रोसेसर की बात के तो थोड़ा सा बैटर प्रफॉमेंस आपको निकाल के देगा जो प्रोसेसर मिलता है 50 नियों के अंदर बैटरी थोड़ी कम यहां पर है 50 नियों के अंदर बात की चीज़ सब्सक्राइब कर लें अगर आप चला लेंगे तो मैं रिकमे उकसान वाली बात है नहीं कैमरा जलगबग सेम हैं लेकिन टेली फोटो लेंस नहीं मिलेगा यह आत याद रहे है तो यह आदर रख लेना और बाकी कोई ऐसा खास फरक ज्यादा नहीं मिलेगा प्रोसेसर में थोड़ा सा फरक देखेगा इतना ज़्यादा फरक निया बठा आपको फ्लेट चाहिए तो कौन सा लेना आपको बैटरी आप थोड़ा सा मतलब कर सकते हैं बैटरी में तो फिर आपको कौन सा लेना और आपको टेली फोटो लेंस चाहिए नहीं चाहिए तो दोनों स्मार्टफोन के अंदर जाद डिपेंडेंसी आप लोगों की है कि आप आपको क्या चाहिए फोन के अंदर आप उसके अकोर्डिंग फोन को पर्चेस कर सकते हैं बाकि दोनों के इंदर स्पैक्स आपको अच्छे दिए गए कोई ज्यादा दिक्कत को इसमें है भी नहीं हाँ लेकिन पांच साल के अपडेट्स और पांच साल के अपडेट्स लेके है मोटो एज 15 उसको भी आप लोग याद रखना तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही आप अपनी पसंद के हिसाब से देख लीजेगा आपको जो चीज बैटर लगे मतलब जो चीज आपको चाहिए ना सबकी एक नीड़ होती ने वहीं को यह चीज़ चाहिए उससाब स से ले लीजे और मैं आपको सब चीज समझा दिया अगर आपने पूरी वीडियो देख लिए तो आप लोग समझ गए आज की वीडियो में इतना ही वीडियो को लाइक करना वीडियो को शेर करना चैनल अपने सस्क्राइब करके बैल आकन ओन करना मिलूंग आप लोगों से ऐसी किसी नेक्स टैकी वीडियो में तब देके लिए जैहिंद वन्दे मात्रां